गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स अभी तक हमने देखा पदार्थ के भौतिक स्वरूप, जिसमें से कि हमने दो पॉइंट्स देख लिए थे। पहला है पदार्थ कणों से मिलकर बना होता है। सेकेंडली पदार्थ के कण बहुत छोटे होते हैं। थर्ड पॉइंट इनको हमने डिटेल में देख लिया है। थर्ड पॉइंट है पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है। तो बच्चों जब भी हम चाय, कॉफ़ी या नींबू पानी बनाते हैं तो क्या होता है कि जो पानी है और जो नमक है या शक्कर है तो वो क्या होते हैं, आपस में क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। तो इससे हमको क्या समझ में आया कि एक पदार्थ के कण दूसरे पदार्थ के कण के रिक्त स्थान में क्या हो जाते हैं, सेट हो जाते हैं। जो भी उनके बीच में गैप होता है वहाँ पे वो क्या हो जाते हैं, सेट हो जाता है। तो इससे हमको क्या पता चला, जब से अगर रिक्त खाली जगह में जाके कोई चीज़ सेट हो रही है, इसका मतलब स्पेस है तभी तो सेट हो रहा है। तो पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान हो रहा है, हमको इससे ये पता चल रहा है। जैसे एक बेंच पे दो बच्चे बैठे हैं, अगर हमने एक बच्चा उस बेंच पे और बैठा दिया, जब जगह थी तभी तो बैठा पाए ना, है ना? अगर जगह नहीं होती तो बैठ सकते थे, नहीं बैठ सकते थे। तो इससे हमें क्या समझ में आया, हमने जो नींबू पानी बनाया उसमें नींबू का और शक्कर का पानी में घुलने से हमें क्या समझ में आया कि पदार्थ के कणों के बीच में रिक्त स्थान होता है। फोर्थ पॉइंट, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। ओके, तो पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, इससे हमें क्या समझ में आ रहा है, अगर पदार्थ के कण निरंतर गतिशील हैं, इसका मतलब कि उनमें कौन सी ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा है। और गतिज ऊर्जा, जब हम गतिज ऊर्जा है और गतिज ऊर्जा के साथ एक चीज़ और है, अगर हम गतिज ऊर्जा में ताप बढ़ा देते हैं, अगर हम को शक्कर को पानी में घोलना है तो एक तो ये होता है कि उसको दो घंटे रख दो, अपने आप घुल जाएगी। एक कंडीशन ये होती है कि शक्कर में, पानी में शक्कर डालो और उसको किसके ऊपर रख दो, गैस के ऊपर रख दो, गरम कर दो, तो वो ऑटोमेटिक जो दो घंटे का काम था वो कितने मिनट में हो गया, पाँच मिनट में हो गया। और अगर हमें गैस नहीं चालू करनी तो हम क्या करते हैं, स्पून से इसको ऐसे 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 गोल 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 घुमाते हैं, तो भी हम क्या करते हैं उसको घुमा, तो भी हमारी वो शक्कर उसमें क्या हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है, घुल जाती है। इसका मतलब तापमान बढ़ाने से कणों की गति क्या हो जाती है, तेज हो जाती है। इस प्रकार तापमान बढ़ाने से कणों की गतिज ऊर्जा भी बढ़ती है, इससे हमको ये पता चला। अब एक चीज़ और है, अब जैसे कि एक दूसरे कण का एक दूसरे में मिल जाना को क्या वो क्या बोला जाता है, अंतः मिश्रित बोलते हैं कि वो आपस में क्या हो गए हैं, मिल गए हैं, मिश्रित हो गए हैं। इसी प्रकार अगर दो विभिन्न पदार्थ के कण अपने आप मिलते हैं, हमें कोई उसमें एफर्ट नहीं लगाने पड़े। जैसे कि वायु, जैसे कि हमने एक अगरबत्ती जलाई, अगरबत्ती एक कमरे में, पूजा वाले कमरे में जलाते हैं और उसकी खुशबू हमको बाहर तक आती है, या किचन में मम्मी खाना बना रही होती है तो उसकी खुशबू हमको बाहर तक पहुँचती है कि कुछ खाना अच्छा कुछ बन रहा है है ना? होता है ना? तो ये क्या हुआ? दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना अपने आप मिल गए, हमने तो नहीं मिलाया कि भैया खुशबू है, हवा में मिल जाओ, अगरबत्ती की खुशबू है, हवा में मिल जाओ, हमने प्रेशर डाल के, तापमान बढ़ा के, हमने ऐसा कुछ करके तो नहीं मिलाया, वो स्वतः मिली, अपने आप मिली। तो इस तरीके से जब अपने आप मिलते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं, विसरण, या फिर क्या बोला जाता है इसको, डिफ्यूजन, डिफ्यूजन करना। और जब हम गरम किसी चीज को गरम करते हैं तो गरम करने से डिफ्यूजन भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो हमारा ये वाला टॉपिक क्लियर हुआ। नेक्स्ट टॉपिक है पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जरा हमारी बुक्स में एक डायग्राम बना हुआ है, यह देखिए कि एक समूह है लेडीजों का, एक नृत्य नर्तकों का, मतलब नृत्य डांसर्स हैं ये, और उनका एक ग्रुप है, और ये एक दूसरे को किस तरीके से पकड़ के श्रृंखला बना के ये खड़ी हुई हैं। तो इसका मतलब हमको क्या समझ में आ रहा है कि एक दूसरे को आकर्षित कर रही हैं या एक दूसरे को उन्होंने क्या करके रखा है, पकड़ के रखा है। ओके, तो पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। इसी तरीके से जिस तरीके से मैंने आपको दिखाया, इसी तरीके से पदार्थ के कण भी एक दूसरे को क्या करके रखते हैं, पकड़ के रखते हैं। बस थोड़ा सा डिपेंड ये करता है कि जो आकर्षण बल होता है, इनके बीच में जो आकर्षण बल लग रहा है, मतलब कणों के बीच में एक जो बल लग रहा है वो आकर्षण बल है, और जो आकर्षण बल है वो किस पर डिपेंड करता है, हमारे जो भी हमारे सब्सटेंस है या जो हम पदार्थ यूज कर रहे हैं उसकी सामर्थ्य पर, उसकी पावर पर डिपेंड करता है। मतलब उसकी हर पदार्थ में आपका जो आकर्षण बल है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। ठोस, जैसे कि ठोस या सॉलिड, सॉलिड में आकर्षण बल बहुत ज़्यादा होता है, मतलब उनके मॉलिक्यूल्स आपस में बिल्कुल चिपके हुए होते हैं। द्रव्य में थोड़े-थोड़े उनके क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं, मतलब उनके बीच में आकर्षण थोड़ा सा कम होता है। और गैस में आकर्षण बहुत कम होता है, नहीं होता हम नहीं बोलेंगे, होता है लेकिन कम होता है। कम होने के कारण उनके मॉलिक्यूल्स तभी हमारे हवा में विसरण बहुत जल्दी हो जाता है, क्योंकि हवा के जो कण हैं, एक कण यहाँ है तो एक कण यहाँ है, हवा के में कण क्या होते हैं, बहुत दूर दूर होते हैं। तो तापमान बढ़ाने से विसरण क्या होता है, तेजी से होता है। तो बच्चों ये ये जो पांच पॉइंट्स हैं इनको ज़रा आप थोड़ा सा अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। Okay, thank you.